RD SHARMA SOLUTION है, ये CLASS 12 है, Chapter 12 higher order derivatives, exercise है 12.1। यहाँ पर डिफरेंशिएशन है। अब इसको आप देखिएगा कि ये नॉर्मल तरीके से नहीं हो पाएगा, इसमें थोड़ी सी जुगत लगानी हो। जुगत लगाएंगे कैसे, पहले आप ये देख लीजिए, ये y बराबर आपका है log x plus under root x square plus one, इसका स्क्वायर। तो इसका dy by dx कर दीजिए पहले। देखिए x की पावर n का क्या होता है, n x की पावर n minus one, तो ये पूरा x है और इस पूरे का स्क्वायर है, ध्यान रखिए। तो 2 आगे आ जाएगा और फिर यही चीज आ जाएगी log x plus under root x square plus one. अब ये हुआ है, अब आपको log का करना पड़ेगा। log का क्या होगा, 1 by x plus under root x square plus one. अब आपको x plus under root x square plus one का करना है, तो x plus under root x square plus one का x का तो 1 ही हो जाएगा, और under root x square plus one का हम कई मरतबा कर चुके हैं, जो का जो कि आपका आता है x by under root x, x by under root x square plus one, ये आता है ना। ये इसका एलसीएम निकाल लेते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई करिए under root x square plus one, ये यहाँ पर आएगा plus x by under root x square plus one. इसको यहाँ मैं रिप्लेस कर रहा हूँ, इस जगह पे ला रहा हूँ। तो मान लीजिए अगर हमने ये under root x square plus one plus x by under root x square plus one रखा, तो ये दोनों तो कैंसिल हो गया, तो फाइनल क्या आएगा आपका two log x plus under root x square plus one divided by under root x square plus. अब आप d two y by d x two जब करेंगे ना इसका, तो आपका ये मैंने इसको ऑलरेडी किया है इसलिए मैं देखता हूं, बता रहा हूं आपको कि यहाँ पर तकलीफ होगी आपको, कोई चीज रिमेन, एक चीज रिमेनिंग रह जाएगी, उस रिमेनिंग के चक्कर में फिर आप ये इक्वेशन नहीं ला पाए। तो उसके लिए जुगत ये होगी कि जब d two y by d x two नहीं, आपको बस इसका स्क्वायर कर देना, यानी d y by d x जो है आपका, ये जो कॉन्टेंट आया है इसका स्क्वायर कर दीजिए। तो d y by d x इसको मैं वाई वन मान लेता हूँ, तो वाई वन का अगर स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा फोर, ये बनेगा लॉग। अब आप जान रहे हैं मैं स्क्वायर क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे, मुझे ये चाहिए log x plus under root x square plus one का होल स्क्वायर, और नीचे वाले का रूट है तो स्क्वायर इसका एक्स स्क्वायर प्लस वन बनेगा, है ना। इसको ऐसे मल्टीप्लाई कर दीजिए आप इसको यहाँ से, तो एक्स स्क्वायर प्लस वन ये आपका हो गया वाई वन का होल स्क्वायर, और ये बनेगा आपका फोर, फोर, और ये जो ये पूरा कंटेंट क्या है, ये तो उसका पूरा स्क्वायर हुआ है, ये आपका वाई है, ये फोर वाई आ गया, ठीक है जी। नीचे आ गया आपका एक्स स्क्वायर, नीचे एक्स स्क्वायर प्लस वन था वो मैं यहाँ ले गया। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसी तरीके से हुआ है, जो अपने आप करना चाहते हैं वो तो खैर एक रेफरेंस ले ही ले सक, ले सकते हैं यहाँ से। तो फाइनली हम किस पे आ गए, x square plus one, y one whole square और फोर वाई। इससे फायदा क्या होगा, ये वन है इसका, अब हम डिफ्रेंसिएशन करते हैं दोनों साइड का। तो डिफ्रेंसिएशन क्या होगा इसका, एक्स स्क्वायर प्लस वन पहले ये कर लेते हैं, फिर इसका पहले बाहर रखते हैं, हम प्रोडक्ट रूल लगा रहे हैं, ये होगा टू वाई वन, और वाई वन का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा जी, two y one, y one का डिफ्रेंसिएशन वाई टू, फिर प्लस कर दीजिए। अब वाई वन होल स्क्वायर आ गया आपका, एक्स स्क्वायर प्लस वन का होता है टू एक्स, और ये आपका फोर वाई, फोर है, वाई का डिफ्रेंसिएशन वाई वन, राइट। अब इससे क्या बना हमारा, यहाँ वाई वन है, यहाँ वाई वन है, यहाँ वाई वन है, तो सब जगह से पहले तो आप वाई वन हटा दीजिए, मतलब सब, सबको वाई वन से डिवाइड कर दीजिए, तो ये वाई वन यहाँ से हट गया, ये वाई वन हट गया, यहाँ से वाई हट गया, ठीक है साहब, यहाँ से हट गया, और ये one plus x square into y two, टू कहाँ से आया जी, ये two y, two y one, ये एक्स स्क्वायर प्लस वन को हमने किया ना, x square plus one, two y, two y one, फिर वाई टू हो गया प्लस वाई टू यहाँ से हुआ, तो ये आप पहले तो ये सबको टू हमने वाई वन से डिवाइड किया था, मैं आपसे कहूंगा टू वाई वन से डिवाइड करिए ताकि ये टू भी हट जाए, यहाँ से टू भी हट जाए, यहाँ पर केवल टू बचे, क्योंकि देखिए आपका आंसर में टू आ रहा है। तो अब इसको जैसा लिखना है लिख दीजिए, जो हम चाहते हैं वन, जैसे क्वेश्चन कह रहा है वन प्लस एक्स स्क्वायर करिए इसको, वाई टू आपका हो गया d two y by d x two, y one हो गया आपका d y by d x, साथ में एक्स है यहाँ लगा दीजिए बराबर टू, और आप देखिए यही चीज आ गई। तो ये स्क्वायर वाला जो है ना वो थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। नेक्स्ट है y बराबर टेन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर। अच्छा ये तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, ये आपको याद होगा, ये ऑलरेडी कर चुके हैं तो मैं आगे बढ़ रहा हूँ। y बराबर कॉट एक्स, इसको भी हम कर चुके हैं, लेकिन थोड़ा सा एक रिवीजन के लिए मैं बता ही देता हूँ। ये y है आपका कॉट एक्स, और आप जानते हैं कॉट एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स होता है, वही इसी तरीके से चलेगा ये। तो d y by d x हो जाएगा, कॉट एक्स का होगा माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स। अब d two y by d x two कर लीजिए, ये क्या बनेगा टू कोसेक एक्स, और कोसेक एक्स का होता है minus cosec x cot x, तो ये प्लस कर दीजिए कोसेक एक्स कॉट एक्स, ये आपका स्क्वायर बन जाएगा। तो ये बनेगा two cosec square, two cosec square x और कॉट एक्स। अब क्योंकि d y by d x है ये, देखिए d y by d x क्या है, माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स है, तो कोसेक स्क्वायर एक्स क्या होगा minus d y by d x, उसकी जगह आप रख दीजिए माइनस ये two cosec cosec square x की जगह मैं ये रख रहा हूँ d y by d x, और कॉट एक्स आपका वाई है ही ऑलरेडी, तो y हो गया, और d two y by d x two है ये। अब इसको इधर ले आइए, d two y by d x two plus twice ये y है, आगे ले लीजिए इसको d y by d x बराबर जीरो, ये आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट है find d two y by d x two when y is this. तो y आपका है लॉग, ये तो कई लोग कर लेंगे तो वो आगे बढ़ सकते हैं, ये लॉग तो हमको केवल ये बताना है d two y by d x two निकालना है, तो इसमें कुछ इक्वेशन नहीं है, तो सीधा d y by d x निकालिए पहले। D y by d x क्या होता है, लॉग का क्या होता है one by x, one by this, तो इसका मतलब ये ई स्क्वायर ऊपर चला जाएगा, एक्स स्क्वायर नीचे आ जाएगा। अब आपको x square by e square का करना है, तो ई स्क्वायर, ई स्क्वायर तो कांस्टेंट है, तो ई स्क्वायर यहाँ रहने दीजिए, एक्स स्क्वायर का करना है आपको, टू एक्स हो गया ये, ठीक है जी। ई स्क्वायर ई स्क्वायर कैंसिल, और ये एक एक्स से एक एक्स कैंसिल, आपका टू बाय एक्स आ गया। तो इसका जो उत्तर आता है बहुत ही आसान आएगा, minus two by x square आएगा इसका, क्योंकि d two y by d x two आप देख ही पा रहे हैं, टू ऐसा रहेगा, वन बाय एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, one by x, one by x का होता है minus one by x square, ये आप जानते ही हैं अच्छी तरीके से, इसको समझाने की जरूरत नहीं है मुझे। तो ये आपका, ये इसका उत्तर है। Y है ए ई की पावर टू एक्स प्लस बी की पावर बी ई की पावर माइनस एक्स, और आपको ये प्रूव करना है। इस तरीके के क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, तो जो आगे बढ़ना चाहते हैं बढ़ जाए, मैं फटाफट इसको बता देता हूं आपको। Y बराबर है a e की power two x plus b e की पावर माइनस एक्स, तो d y by d x बनेगा आपका, ये आपका आएगा a e की पावर टू एक्स का e की पावर टू एक्स ही रहेगा, फिर टू एक्स करेंगे तो टू आ जाए। यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि माइनस आने वाला है, तो मैं माइनस यहाँ पर पहले ही बना देता हूँ। ये b है, b का कुछ नहीं, e की पावर माइनस एक्स का e की पावर माइनस एक्स ही रहेगा, और फिर माइनस एक्स का डिफ्रेंसिएशन आएगा माइनस वन, इसलिए मैंने मैंने यहाँ माइनस जोड़ दिया। चलिए साहब, तो क्या बनाइए टू ए ई की पावर टू एक्स और ये माइनस b e की पावर माइनस एक्स, ये d y by d x आ गया। अब हम d two y by d x two निकालेंगे। यह है टू ए ई की पावर टू एक्स, ए ई की पावर टू एक्स का ऑलरेडी डिफरेंशिएशन हम एक बार कर चुके हैं, ठीक है ना जी। ए ई की पावर टू एक्स का दोबारा कर लेते हैं क्योंकि ए ई की पावर टू एक्स का आप जानते ही हैं, टू ए की पावर टू एक्स। अच्छा, यहाँ पर आपके पास कोई भी चीज तो है नहीं, क्योंकि अगर डायरेक्ट कर लेते हैं टू ए ई की पावर टू एक्स का ई की पावर टू एक्स। अच्छा, इसमें एक चीज और की जा सकती है क्योंकि अभी हमें इक्वेशन लानी है। अगर मैं इसका मैं नॉर्मल डिफरेंशिएशन करके दिखाता हूँ क्या आता है। टू ए ई की पावर टू एक्स का ई की पावर टू एक्स, फिर टू एक्स का टू, फिर माइनस बी ई की पावर माइनस एक्स का ई की पावर माइनस एक्स और माइनस एक्स का माइनस वन, तो ये आपका प्लस हो जाए। तो आपका आया टू ए, ये आपका टू यहाँ पर है, two into two a to the power a into e की power two x plus b e की पावर माइनस एक्स। लेकिन ये करते समय हम ये भी ध्यान रखें कि हमें लाना क्या है। तो d y by d x ये है, तो हम क्या करेंगे, इसको इंट्रोड्यूस करेंगे, यानी कि ये आपका ये माइनस में है, ध्यान रखिएगा ये माइनस में है, तो हम ये लाना चाहेंगे। तो ये इसको ऐसा कैसे करें कि साथ में ये भी किसी तरीके से जुड़ जाए, क्योंकि बेसिकली ये क्या है, four a e to the power minus two x e की पावर टू एक्स, फोर ए की power two x plus b e की पावर माइनस एक्स, लेकिन हमको लाना तो ये है, ये चीज लानी है, तो हम इसको ऐसे लिखेंगे। देखिए ये है फोर ए ई की पावर टू एक्स से लिखेंगे two a e to the power two x plus two a e to the power two x, यहाँ ठीक है, यहाँ तक। और यहाँ इसको लिखेंगे हम बी ई की पावर माइनस एक्स को two b e to the power minus x और minus b e to the power minus x, क्योंकि टू से वन गया तो यही बचेगा, और ये फोर टू और टू प्लस करके आया। ये किस लिए किया, अभी आप यहाँ देखिएगा इसको, इन दोनों को हम जोड़ेंगे साथ में, तो ये एक तो ये हो गया टू ए ई की पावर टू एक्स और माइनस बी ई एक्स यहाँ से उठाएंगे, minus b e to minus x plus ये क्या आएगा, टू कॉमन ले लेते हैं यहाँ से, तो a e to the power two x plus b e to the power minus x. अब ध्यान से देखिए ये क्या था आपका d y by d x, तो इसकी जगह तो आप सीधा d y by d x लिख दीजिए, और ये क्या चीज है जी, ये आपका एक्चुअल y है, तो प्लस टू वाई, और यहाँ पर क्या आएगा d two y by d x two. आपको रीअरेंज करेंगे तो क्या बनेगा d two y by d x two और minus d y by d x, और इसको भी यहाँ लगे तो माइनस टू वाई बराबर जीरो। ये आपका उत्तर आ गया, ये आपको प्रूव करना था, ऐसे आ जाए। ये क्वेश्चन भी ऑलरेडी हम कर चुके हैं, तो इसको मैं केवल आपको सोल्यूशन दिखा देता हूँ क्योंकि ये पहले हम इसको ऑलरेडी कर चुके हैं। और अब आइए नेक्स्ट वाले पे, y बराबर है cos inverse x, find d two y by d x in terms of y alone, यानी आपका केवल y आना चाहिए और बाकी चीजें नहीं आनी। तो इसके लिए क्या करेंगे, देखिए मैं इसको करके दिखा दूंगा आपको, लेकिन जो अपने आप करना चाहते हैं वो आगे बढ़े। तो y बराबर cos इनवर्स x है, आपको ना ट्रिग्नोमेट्रिक इनवर्स का डिफरेंशिएशन पता होना चाहिए अच्छी तरीके से। तो dy by D x क्या बनेगा, कॉस इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन होता है minus one by under root one minus x square, ये ध्यान रखिएगा। अब इसका d two y by d x two करेंगे, d two y by d x two में क्या होगा, d two y by d x two, ये माइनस वन को भी यही रखें। अब हम क्या कर रहे हैं, मैं यहाँ अलग से करके दिखा रहा हूँ आपको, under root one minus x square, ये क्या बनेगा, इसको आप ऐसे मान सकते हैं वन माइनस एक्स स्क्वायर की पावर हाफ, तो डिफरेंशिएशन जब करेंगे इसका तो half one minus x square की पावर हाफ माइनस वन, ये आएगा ना जी, हाफ माइनस वन आएगा। और फिर उसके बाद यहाँ पर हाफ माइनस वन, अभी हमने केवल इसका किया है कॉस इनवर्स एक्स का, ठीक है, और फिर उसका वन माइनस एक्स स्क्वायर का आएगा माइनस टू एक्स, तो minus two x by two और ये आपका आया वन माइनस एक्स स्क्वायर की पावर हाफ गए, हम ये माइनस हाफ गए, सॉरी ये minus half, minus half minus one minus three by two बनेगा, तो हाफ नीचे इसको ले आइए तो वन माइनस एक्स स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू और नीचे आपका ऊपर आपका माइनस टू एक्स है ही, तो टू से टू गया, यहाँ पर माइनस एक्स और वन माइनस एक्स की पावर थ्री बाई टू का मतलब क्या है, वन माइनस एक्स स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू का मतलब है वन माइनस एक्स स्क्वायर की power one into under root one minus x square. क्यों? क्योंकि ये वन माइनस एक्स स्क्वायर का अंडर रूट का, का मतलब होता है हाफ, हाफ प्लस वन होता है थ्री बाई टू। इसको हम लिख सकते हैं वन माइनस एक्स स्क्वायर और पावर थ्री बाई टू अभी यही रहने देते हैं, अभी हमने हम इसको ऐसे नहीं लिखेंगे, केवल बताने के लिए किया मैंने। तो अब क्या किया हमने, ये किया तो आपका आया minus x by one minus x square की पावर थ्री बाई टू। ऑलराइट, ये माइनस से माइनस आप हटा दीजिए चाहे तो इस इस माइनस से, क्योंकि ये माइनस ऑलरेडी था आपके पास। जब आपने ये किया तो आपका एक और माइनस बन गया, एक और बन गया। अब इधर पे आइए, ये y आपका है कॉस इनवर्स x है नहीं, x क्या है आपका, क्योंकि y के टर्म्स में निकालना है, x क्या बनेगा कॉस y, x बनेगा कॉस y। तो x अगर कॉस y है तो इसकी जगह आप कॉस y रख दीजिए माइनस वन, और क्योंकि माइनस कॉस इनवर्स x का यहाँ पर इस जगह पे मैं रख रहा हूँ कॉस y, ये क्या बनेगा one minus cos square square और ये three by two, one minus cos square और one minus cos square theta क्या होता है जी, साइन स्क्वायर थीटा होता है, होता नहीं होता है, साइन स्क्वायर थीटा होता है। तो इसकी जगह हम करेंगे कॉस वाई और ये वन माइनस है कॉस स्क्वायर थीटा है साइन स्क्वायर थीटा, और साइन स्क्वायर की पावर है थ्री बाई टू, तो ये वन बाई टू, ये टू है, ये टू है, तो इसका मतलब हुआ S two into three by two, तो एस क्यूब आया। एस क्यूब क्या है, मतलब साइन क्यूब, ये आपका बनेगा साइन क्यूब वाई, ठीक है जी, यहाँ तक आ गया। और अब यहाँ देखिएगा कि जब हम साइन क्यूब देखेंगे, ये पहले तो आप ये कॉस वाई और यहाँ इस साइन क्यूब को हम लिखेंगे साइन वाई और यहाँ साइन स्क्वायर वाई, तो cos y by sine y क्या हो गया कॉट वाई, और साइन स्क्वायर वाई ऊपर ले गया तो कॉस एक्स स्क्वायर वाई, ये आपका d two y by d x two आ गया, ठीक है। और इसमें मुझे थोड़ी सी साइन की शंका हो रही है, क्योंकि जब हम ये माइनस, ये कॉस इनवर्स एक्स का तो यही होता है minus one by under root one minus x square, minus already है, जब हमने इसका डिफ्रेंसिएशन किया, ओ इसका तो माइनस, ये जब हमने किया minus two x one minus x square, और ये माइनस, ये माइनस हाफ आया ना जी, माइनस माइनस तो वैसे ही कैंसिल हो गया यहाँ से, तो यहाँ पर आपका केवल माइनस ही रह जाएगा, ये माइनस तो यहाँ से हट गया ना, तो ये आपका आएगा ये वाला माइनस यहाँ पर, ठीक। तो ये आपका ऐसे सोल्यूशन, y बराबर e a cos inverse x। अब आपको ये प्रूव करना है, तो इस तरीके के क्वेश्चन आप ऑलरेडी कर चुके हैं, आपको याद होगा, तो मैं थोड़ा सा आगे बढ़ रहा हूँ, ये ऑलरेडी हम कर चुके हैं। ये वाला क्वेश्चन करते हैं, y बराबर है, अच्छा इसमें आपको बताना है d two y by d x two आपका फोर्टी नाइन वाई है, तो मेरे ख्याल से ये इसमें ज्यादा मेहनत नहीं लगेगी आपको, तो मैंने सोल्यूशन दिखा दिया है रेफरेंस के लिए, बट मैं करके दिखा देता हूँ। Y बराबर आपका हो गया, ये है पाँच सौ ई सेवन एक्स प्लस छः सौ ई माइनस सेवन एक्स, तो d y by d x जब होगा तो ये 500 e to the power seven x का e to the power seven x ही रहेगा और सेवन एक्स का बनेगा सेवन, तो मैं यहाँ पर सेवन कर देता हूँ। अब मुझे माइनस दिख रहा है तो पहले ही माइनस लगा देते हैं। ये सिक्स हंड्रेड यहाँ है, e to the power minus seven x का e to the power minus seven x ही बनेगा और यहाँ पर आएगा सेवन है, क्योंकि माइनस ऑलरेडी ले चुके हैं तो इसका सेवन बचे। तो क्या आ गया आपका seven into five thirty five, thirty five hundred e seven x minus seven six forty two, forty two hundred और ई माइनस सेवन एक्स। तो ये आपका d y by d x आया, मतलब वाई वन मान लीजिए। अब आपको वाई टू निकालना है या वाई डबल प्राइम निकालना है, तो एक बार डिफ्रेंसिएशन कर दीजिए इसका। थ्री फाइव जीरो जीरो ई के पावर सेवन एक्स, सेवन एक्स का ई की पावर सेवन एक्स ही रहेगा और यहाँ सेवन एक्स का सेवन आएगा तो यहाँ लिख देता हूँ। अब यहाँ पर मुझे दिख रहा है माइनस आने वाला है, माइनस यहाँ है तो पहले ही प्लस कर देते हैं। तो forty two hundred e to power minus seven x का माइनस सेवन एक्स रहेगा, माइनस सेवन एक्स का आपका माइनस सेवन आएगा, माइनस ऑलरेडी हम हैंडल कर चुके हैं तो सेवन कर दीजिए। पैंतीस इंटू सात हो, ये पैंतीस इंटू सात और बयालीस सौ इंटू सात। इन्होंने कहा है भैया हमको फोर्टी नाइन चाहिए, है ना। तो आप अब देखिएगा ये फाइव हंड्रेड है, यहाँ पर फाइव हंड्रेड है, तो फाइव हंड्रेड और ये फाइव हंड्रेड इंटू फोर्टी नाइन करिए जरा। फोर्टी नाइन इंटू फाइव क्या होता है जी, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर जीरो जीरो। इसको करके देखिए, पैंतीस सौ को सात से zero zero seven five thirty five, five three करिए है सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी फोर, यही चीज़ आ गई ना। तो आप यहाँ से फोर्टी नाइन बाहर ले लेंगे तो आपको पाँच सौ अंदर आ जाएगा। इसी तरीके से ये forty two hundred into seven six hundred, इसको भी करके देखिएगा आपका से छः सौ ही लौट के आ जाएगा। ये आपका वाई टू हो गया, यानी कि d two y by d x two. लेकिन ये क्या चीज़ है जी, ये तो आपका ओरिजिनल है y, तो ये आपका फोर्टी नाइन वाई आ जाएगा। ये आपको प्रूव करना था। ओके, नेक्स्ट वाला है, अब इसको भी कर ही लेते हैं। x बराबर two cos t minus cos two t है, y बराबर two sine t minus sine two t है। आपको ये बताना है, निकालना है t बराबर पाई बाई टू। तो ये पैरामीट्रिक फॉर्म है, पैरामीट्रिक फॉर्म का हम ऑलरेडी कर चुके हैं, तो जो आगे बढ़ना चाहे वो देख के कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक एक करके बताऊंगा इसको। x बराबर है two cos t minus cos two t, तो d x by d t पहले करेंगे, टू कॉस टी का minus sine t, cos t का फिर से माइनस साइन टी, मतलब माइनस साइन टू टी, और टू टी का टू बाहर आएगा। यहाँ तक ठीक है। देखिए कॉस टी का ये माइनस माइनस प्लस हो गया जी, कॉस का माइनस है ना, माइनस है तो कॉस का माइनस साइन होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो minus two sine t plus two sine two t. अब वाई पे आइए आप, two sine t minus sine two t, तो d y by d t बनेगा टू साइन टी का cos t, sine two t का कॉस टू टी और टू टी का टू ही रहेगा, तो two cos t minus two cos two t. अब आपको चाहिए d y by d x, तो ये कैसे बनेगा, d y by d t divided by d x by d t, मतलब ये उठाइए इसके नीचे रख दीजिए, तो मैं यहाँ डायरेक्ट यहीं रख देता हूँ, minus two sine t plus two sine two t, तो सब टू टू हटा दीजिए बस, तो d y by d x आपका बन गया, सब टू टू हटा दीजिए, cos t minus cos two t divided by minus minus sine t और प्लस sine two t. Alright, अब हम d two y by d x two करते हैं। D two y by d x two में वही करना है आपको, यहाँ लाइए इसको इस जगह पे ऐसे। अच्छा ध्यान रखिएगा जब d y by d t करेंगे तो साथ में आपको यहाँ पर एक और जब जैसे मैंने d y by d x कर दिया, अब जब हम d two y by d x two करेंगे तो पहले हम इस पूरे को डिफ्रेंशिएट करेंगे और उसके बाद हम d t by d x भी इंट्रोड्यूस करेंगे, क्योंकि हम टी यहाँ सारा टी है दाएं हाथ, यहाँ पर एक्स नहीं है, सब टी टी है, तो d t by d x से मल्टीप्लाई होगा लास्ट, ठीक है जी। तो हम इसको पहले क्वेश्चन रूल से कर लेते हैं थोड़ा, जो भी cos two t sine two t, इसको मैं सी और एस लिख रहा हूँ जगह के कारण। पहले आप यहाँ आइए इस जगह, तो ये इसका स्क्वायर बनेगा minus sine t plus sine two t इसका होल स्क्वायर, ये आ गया। और d t by d x भी डायरेक्ट लिख ही देता हूँ मैं, d t by d x क्या था इसका उल्टा, तो ये नीचे आएगा minus two sine t plus two sine two t, ये मैंने इसकी जगह रिप्लेस किया है। अब इसको तो हम ऐसे लिख देंगे यहाँ पर minus sine t plus sine two t, ये ऐसे रख देंगे। अब इसका डिफ्रेंशिएशन होगा कॉस टी का माइनस साइन टी और इसका minus minus plus cos t का माइनस साइन तो ले लिया साइन टू टी, और साइन टू टी का जब करेंगे तो टू भी इसमें इंट्रोड्यूस होगा, ध्यान रखिएगा ये टू साइन टू टी आएगा, माइनस साइन टी हो गया प्लस साइन टू टी हो गया और minus sine t plus two sine two t minus करिए, माइनस करिए। अब हमने क्या किया, ये वाले को ऊपर रखा था, इसका डिफ्रेंसिएशन किया, अब इसको ऐसे रख दीजिए cos t minus cos two t और डिफ्रेंसिएशन होगा अब इसका, ये बनेगा साइन टी का कॉस टी और प्लस टू बाहर आएगा क्योंकि टू टी का है, साइन टी का कॉस टू टी, तो जगह की कमी है, यहाँ हो गया। ओके, अब आपको क्या करना है कि ये नहीं करना कि इसको सॉल्व करने लगना है, मतलब इसको मल्टीप्लाई करें या कुछ करें, कुछ नहीं करना, यहाँ पर लाके छोड़ देना है क्योंकि आप जानते हैं टी पाई बाई टू पे करना है। अब हम ऑलरेडी यहाँ तक पहुंच चुके हैं, इस जगह हम आ गए, ये आप समझ गए होंगे। अब क्योंकि ये टेबल जरूरी है, हम ये देखेंगे कि हमको रखना क्या क्या है। ध्यान रखिएगा यहाँ पर क्या क्या यूज होने वाला है, साइन जीरो, साइन जो जीरो है, साइन जीरो जीरो होता है, लेकिन इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी हमें, साइन पाई बाई टू की जरूरत पड़ेगी। साइन पाई बाई टू क्या है, क्योंकि हमको पाई बाई टू रखना है, साइन पाई बाई टू यानी कि साइन नाइनटी डिग्री, ये होता है वन। इसी तरीके से कॉस पाई बाई टू क्या है, कॉस पाई बाई टू आपका है, देखिए कॉस पाई बाई टू आपका हो गया नाइन्टी डिग्री, ये जीरो हो गया। अब आपको यहाँ पर जरूरत पड़ेगी कॉस टू टी और साइन टू टी की, यानी cos two into pi by two यानी कॉस पाई, तो कॉस पाई कॉस पाई क्या है और साइन पाई क्या है, ये हमें जानने की जरूरत है। साइन पाई देखिए कॉस पाई साइन पाई, तो साइन 180 डिग्री आपका बनता है जीरो और कॉस पाई यानी कि कॉस 180 डिग्री बनता है माइनस वन। बस ये चीज आपको ध्यान रहनी चाहिए। अब एक एक करके इसमें रखते हैं, माइनस साइन टी, तो यहाँ आएगा, आएगा, आएगा आपका minus sine t, sine t क्या है जी, साइन पाई बाई टू, तो साइन पाई बाई टू तो वन है, माइनस वन रख दीजिए, plus two into sine two t, sine two t क्या है, साइन पाई, ये तो जीरो है तो यहाँ पर कुछ मत रखिए, तो जीरो कर दीजिए बस। अब अगले पे आइए, ये वाला हम कर चुके हैं, अब हम इस पे आ रहे हैं, minus sine t, sine t यानी कि साइन पाई बाई टू क्या है आपका वन, तो ये माइनस वन हो गया, माइनस है नहीं प्लस साइन टू टी यानी कि साइन पाई जीरो हो गया तो इसको जीरो कर दीजिए, अब माइनस साइन ले लीजिए बीच, कॉस टी, कॉस टी यानी कि कॉस पाई बाई टू आपका जीरो है तो जीरो कर दीजिए, और फिर प्लस यहाँ पर आपका आएगा cos two t, cos two t क्या है, ये माइनस है, वैसे मैं मतलब आपको ये बता रहा हूँ कि यहाँ जीरो आएगा और कॉस टू टी यानी कि कॉस पाई ये माइनस वन है, तो ये इसीलिए यहाँ माइनस था तो माइनस माइनस प्लस कर दिया मैंने ये वन, क्योंकि यहाँ माइनस है ना जी, प्लस वन। अब minus cos t minus cos pi by two तो जीरो ही है, और आपका यहाँ पर आएगा two cos two t, cos two t यानी कॉस पाई माइनस वन है, तो यहाँ माइनस हो गया और टू ऑलरेडी था आपके पास यहाँ पर, तो माइनस टू या तो बहरहाल ये हो गया। अब नीचे आ जाइए आप, ये है माइनस साइन टी, ये तो हम ऑलरेडी देख चुके हैं, माइनस वन है, साइन टू टी यानी कि साइन पाई और ये आपका जीरो है, इसका होल स्क्वायर है, माइनस टू साइन टी यानी कि sine pi by two one है तो वन माइनस टू ही रहेगा, plus plus two sine two t तो two into sine two t यानी कि साइन पाई ये तो जीरो हो जाएगा, तो ये जीरो। यहाँ क्या बना, माइनस वन प्लस जीरो आपका माइनस वन, ये माइनस वन, ये आपका है वन टू माइनस टू, टू कर देता हूँ मैं, नीचे आपका आ रहा है माइनस वन का होल स्क्वायर वन ही है और माइनस टू का होल माइनस टू इसका स्क्वायर होल स्क्वायर नहीं है, माइनस टू तो माइनस टू ही रहेगा, तो ये बना आपका minus one minus one plus one, two two ही हो गया, माइनस टू हो गया, तो आपका थ्री बाई टू माइनस वन ये उत्तर है, ये आप यहाँ देख भी रहे हैं, तो इसका minus three by two answer. अब ये क्वेश्चन हम करेंगे अगली बार, तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।